करते हुए फर्स्ट यूनिट के अंतरगत अर्थात सिक्षा के सारुभोमी करन्ड है तो सम्वैधानिक प्रावधान ये प्रतिवधताओं के अंतरगत आने वाले विभिन प्रकार के जो अनुछेद हैं उससे संबंधित जैसे आर्टिकल फोटी फाइप आर्टिकल फोटी सि की थी आज में एक महत्वपूर टॉपिक लेकर के पुना अपनी इस वीडियो में उपस्तित हुआ हूं आज का मेरा टॉपिक है निसुल्ग और अनिवारे वाले शिक्षा का अधिकार अधनियम 2009 जो कि अनुछेद 21 का यानि अनुछेद आर्टिकल 21-1 के तहत ही इसका प्र की जो उन्नत ही होती हो जो प्रगत ही होती है वह उस देश के सुयोगले भाण शिक्षितनागरीकों के बलबूते होती है और यही कारण है की शिक्षा जो है अपने समाज के लिए उपयोगी सुयोग यो मुत्तरदाई नागरिकों का निर्मार करने में महत्वपूर भूमी का निभाती है शिख्षा के जो अन्य अस्तर हैं चाहे वो प्रारमिक अस्तर हो चाहे माद्यमिक अस्तर हो चाहे पुच्च अस्तर हो इन सभी इस तरों में जो प्रार्मिक सिक्षा होती है उस समग्र सिक्षा विवस्था की आधार सिला मानी जाती है इसी तथ्य को ध्यान में रखते हुए हमारे समिधान निर्माताओं ने राज्य के नीत निदेशत तक्तों के अंतरगत प्रावधान किया था कि देश के जितने भी छे से चौदा वस्था की आउके बालक है उन सभी के लिए निशुल तथा अन्यवार प्रावधान करना होगा यहीं अपने निशुल के अन्यवार प्रावधान सिक्षा कि संकर्पना को इस आर्टिकल के माध्यम से समिधान निर्माताओं ने व्यक्त किया था परन्तु आगे चल करके काफी समय बीद जाने के पस्चाद भी अपने लख्षे को प्रावधान भी उसमें सहयक नहीं था यह राजियों के उपर निर्भर करता था सरकारों के उपर निर्भर करता था कि इसको वो लागू करें या ना लागू करें इसके लिए कोई बात देता नहीं थी इस चीज को समझते हुए जो हमारे डेश की संसदने 66 में समय धानिक संसोधन जो की 2002 में हुआ था उसके तहट आर्टिकल 21 में जो प्राण एवं दहिक स्वतनता का अधिकार हमें प्रदान करता है जीवन जीने का अधिकार पतान करता है उसी में आर्टिकल 21 में ए जोड़ करके यानि 21A बनाया गया या अनुछे 21 का जिसको हिंदी में कहते हैं बनाया गया चुकि आर्टिकल 21 में ही इसलिए जोड़ा गया क्योंकि सिख्षा को भी उतना ही महत्तपूर माना गया जितना की जीवन जीना महत्तपूर है एक व्यक्ति के लिए सिख्षा को प्राण एम तैहिक सुतनता की वराबरी नियुक्ति को जीवन जीना महत्तपूर है उसी प्रकार से उसके लिए सिख्षा महत्तपूर है यह कारण है कि आर्टिकल 21 जो कि हमें जीवन जीने का अधिकार देता है उसी में 21A जोड़ करके 21A का प्रावधान करके जो ये निशुल क्यों अनिवार शिक्षाती उसको मौलिक अधिकार बना दिया गया चुकि 2002 में ही राइट टु एजुकेशन अपने अस्तित्तों में आ गया था किन्तु यह उतना प्रभाव साली धंग से लागू नहीं हुपाया था और इस कमी को पूरा करते हुए हमारी संसद ने आर्टिकल 21A को प्रभावी धंग से लागू करने के उतेश से संसद में 4 अगस्त 2009 को बालकों के निशुल के ओम अनिवार बालव सिक्षा का अधिकार अधिकार अधियम 2009 पारित किया राष्टपत के अर्मोधन के उपरांत 27 अगस्त 2009 को इसे भारत के राजपत्र में प्रकासित कर दिया गया था चक्त आत्र में है शालद करना चाहूंगा कि इसके संबंद में 2-3 प्रकार के प्रश्मूरते हैं जैसे 86 समयधानिक संसोधन किससे संबंदित है तो आपको यह पता होना चाहिए 86 स में अधिशन इसके अदिर्ट जो तो राइट टो एजुकेशन दोजार नौ है वो भी चुकि राइट टो एजुकेशन समय धानिक संसोधन के द्वारा ही अस्तित्व में आ गया था लेकिन प्रभावी धंग से उसको लागू करने के लिए राइट टो एजुकेशन 2009 लाया गया जो कि चार अगरस दोजार नौ को संसद में पारित हुआ उसके बाद राष्टपत के अनमोधन यानि सकताई सगस्त 2009 को जब राष्टपत के अनमोधन प्राप्त हो गया तो यह भारत सरकार के राजपत्र में भी प्रकासित कर दिया गया इसके साथ ही देश के प्रतेक बच्चे को सिक्षा का मौलिक अधि अधिकार से कोई वंचित रह जाता था तो उसको चेलंग नहीं किया जा सकता था लेकिन यदि 6-14 वर्ष का कोई भी बालक सिक्षा से वंचित होता है उससे शिक्षा नहीं प्राप्त होती है तो वह सरकार या राज के विरुद्ध नयाले की सरण में भी जा सकता है एक प्र अंतरगत आता है इसके विषय में विस्तार से अध्यान करेंगे चातर मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो राइट टु एजुकेशन 2009 है इसको साथ अध्यायों में बाटा गया हो और 38 खंड में बाटा गया है तो आई हम लोग एक एक करके इसके साथो खंड के विषय में विस्तार से चर्चा करते हैं जो इसका पहला अध्याय है इसमें इसके अंतरगत प्रश्तावना आती है और इस अध्याय एक के अंतरगत इसकूलों को परिवासित करने करते हुए एक तरह से जो इसकूलों के प्रकार हैं उनको विभाजित किया गया है जैसे अध्यायक में आप देख रहे हैं कि स्थापित और नियमित स्कूल हैं, अनुदान प्राप्त निजी स्कूल होते हैं, बिसेश त्योडी के स्कूल जैसे नवदे केंद्री विद्यालयाद, अनुदान ना पाने वाले निजी स्कूल, यानि अध्या एक के अंतरगत, इस बात का प्रावधान किया गया कि Right to Education 2009 किन-किन प्रकार के स्कूलों पर लागू किये जाते हैं, तो जैसा कि आप सभी देख करें, इसमें सरकारद्वारा स्थापित और नियमित स्कूल, अनुदान प्राप्त निजी स्कूल, विशेश त्योडी के स्कूल, जैसे नवदे केंद्री विद्यालया अनुदान ना पाने वाले निजी स्कूल, ये सभी Right to Education के अंतरगत आते हैं, इसके अध्याय दो में निसुल्क और अनिवार शिक्षा के अधिकार के संबन में विस्तार से परिचिप्षा किया गया है, आईए हम अध्याय दो के अंतरगत आने वाले प्रावधानों से परि रोस के स्कूल में निसुल्क और अनिवार प्रार्रमिक शिक्षा को पूरा होने तक प्राप्त करने का पूरा-पूरा अधिकार होगा, इसके अध्याय दो में अपनी प्रार्रमिक शिक्षा को पाने और पूरा करने में किसी बच्चे को किसी तरह का सुल्क या खर्चा दे कक्षा में पर्वेष ले सकता है उसे अपनी कक्षा के अस्तर पर आने के लिए नहीं सुल उसे ना तो विद्याले से निकाला जाएगा और ना ही उसे रोका जाएगा यदि यह निर्धारित 14 वर्ष की आयो तक प्रार्णमिक शिक्षा पूरी नहीं कर पाता है तो उसके बाद भी पढ़ाई पूरी होने तक उसे निसुल्क शिक्षा दी जाती रहेगी इसके अधिक्षात्रों बच्चों को एक स्कूल से दूसरे स्कूल में स्थानांतरन का अधिकार भी इसके तहत प्रावधान किया गया किए किसी स्कूल में प्राडमिक शिक्षा पूरा करने का प्रावधान नहीं है, तो बच्चे को किसी भी दूसरे स्कूल में इस्थाना अंत्रन लेने का अधिकार होगा, अध्यापक को टी-सी तुरंत निर्गत करना पड़ेगा, इसमें देरी करने पर अध्यापक के वहां टीसी को देर से प्रस्तूत करने के कारण प्रवेश देने से इंकार नहीं किया जा सकता है देर से प्रवेश देने का अधिकार नहीं बिनाया जा सकता है तो आप देख सकते हैं कि अध्यायदू में निहसुल कियों अनिवारे सिक्षा के अधिकार के समझ में विस्तार स प्रावधान बताए गए हैं इसके अध्यात तीन केंद्र और राज्य अस्थानी सरकारों और अभिभायोकों के दाई तो कभी भाजन करता है राइट टो एजुकेशन के संबंद में इस अधिनियम के लागू होने तक के तीन साल के भीतर सरकार और अस्थानी सरकारों को पड कि उसे दूर कोई भी विद्याले निर्मित नहीं किया जाएगा बलकि उसके नजदीक ही विद्याले का निर्माण किया जाएगा जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 1976 के समवैधानिक संसुधन के दौरा 42 समवैधानिक संसुधन के दौरा सिक्षा को समोर्ती सूची में सामिल कर दिया गया इसके पहले सिक्षा राजसूची का भी से हुआ करती थी लेकिन 1976 के सम्वैधानिक संसोधन के द्वारा सिक्षा को समुर्थी सूची मिला दिया गया और अब इस पर केंद्र और राज्य दोनों प्रकार के सरकारें प्रावधान बना सकती हैं इसके सुधारादी के लिए तो इसमें केंद्र और राज्य के दायतों का बटवारा करते हुए भी प्रावधान किये गये हैं जिसकी चरिचा हम लोग कर रहे हैं कि केंद्र सरकार राज्य सरकार के साथ कर्देंगर को सहयता अनुजान के रूप में पढ़ान कर सकती है केंद सरकार राश्टी पार्टिचर्या का फ्रेमर तयार करेगी, शिक्षिकों को परशिक्षन का मांदन लागू करेगी और नवाचार, अंसंधान, नियोजन और छमता विकास को पुरुदसाहित करने हैं तो राज्य सरकारों को आवेस्थ तक्नीकी सहायता और संसाधन उप करेगी, पड़ोस में पिद्यालय की सुविधा सुनिश्चित करेगी, यह भी सुनिश्चित करेगी कि कमजोर और वंचित वर्गों के बच्चों के साथ इसी भी प्रकार का भेदभाव ना हो, विद्यालय भावन, सिक्षक और सिक्षन सामगरी सहित आधार भूत जो सारच कि उपलबता सुनिश्चित करना है, उसका विद्यायत तो इन तीनों प्रकार के लोगों पर होगा, इसके अतिरित बच्चों को अच्छी सिच्छा और सिक्षकों के लिए प्रसिच्छन सुविधा प्रदान करने के अलामा, विद्यालयों में कामकाच की निग्रानी भी प्रत्यक अभिभावक का यहदाइत होगा कि वश्चे से चौदा वर्स तक के अपने बच्चे को विद्यालय में पढ़ने के लिए भरती कराएं, कहने का ताप पर यह है कि इसी आर्टिकल 21-A के तहत एक्यावन के जे जोड़ा गया, जिसके तहत जो की मूल कर्तब्यों मे सामिल है, जो हमारे मौलिक कर्तब्यों हैं, उसके तहत एक्यावन के जे जोड़ते हुए अभिभावकें के लिए यह कर्तब्यों बनाया गया, मौलिक कर्तब्यों बनाया गया, कि 6-14 वर्स तक के वो अपने बच्चे को विद्यालय में पढ़ने के लिए भरती कराएं, यह आभिभावकों का दाइत तो होगा, तीन साल से अधिक उमर के बच्चों के प्रारंबिक सिक्षा है, तो तयार करने के लिए उपक्ति सरकार बच्चों को आरंबिक देख रेके साथ, उनके 6 वर्स तक के उमर होने तक पूर स्कूल सिक्षा है, यानि अरली जक ब्यवस्था बना सकती है, आप सभी जानते हैं कि गाउं में आगनवारी के इंदर होते हैं, जिसके तहत प्री प्रैमरी एजुकेशन की ब्यवस्था की जाती है,